उत्राखंड देव भूमी, मात्र भूमी, शत्षत वंदन अभिनन्दन, दर्शन संस्कृती धर्म साधना, श्रम रंजित तेरा कणकन उत्राखंड भारतिय गण राज्ज का 27 वा राज्ज है 9 नुवंबर 2000 को उत्राखंड अस्तित्व में आया उत्राखंड देश के उत्तर में इस्तित है और यह चीन और नैपाल से घीरा है उत्राखंड भारतिय गण राज्ज के हिमानचल प्रदेश और उत्तर प्रदेश राज्जियों से घीरा है उत्राखंड राज्ज की राजधानी देहरदून है बुलंद चोटियों जिलमिलाती जीलों और धाराओं, हरे भरे जंगलों, सुखद जलवायू, कई सहासिक खेल इस्थलों और महत्वपूर्ण हिंदू तीर्थ इस्थलों जैसे प्राकर्तिक आश्चरियों के साथ धन्य उत्राखंड दुनिया भर से आगंतुकों को आकर्शित करता है, उत्राखंड में प्रकर्ति और उसके अद्बुद आश्चरियों को देखने के लिए अतिथी बने आईए जानते हैं कुछ खास बातें जो उत्राखंड देव भूमी को स्वर्ग बनाती है उत्राखंड एक राज्जित जिसने देश को सबसे अधिक वीर जवान दिये, महान लोग दिये जहां का किसान कभी आत्महत्या नहीं करता, जहां भगवान शिव का ससुराल है, जहां उनका विवा हुआ जहां गणेश भगवान का जन्नु हुआ, जहां भगवान शिव का तीर्थी स्थान के दारनात मंदिर है, जहां भगवान नारैन का मंदिर बदरी विशाल है, जहां सिक्को के दसवे गुरू, गुरू गोविन सिंग जी गुरद्वारा है, हेमकुड साहिब में जिन्होंन अंग्रेजो को हराया, अंग्रेजो के दाद खटे कर दिये, माधों से घंडारी, जहां कि बाल मिठाई, पूरी दुनिया में अंतरास्ट्रिय बाल मिठाई के नाम से प्रसिद्ध है जहां के सैनिकों ने अरब तक हिंदुस्तान का पातागा फैराया जो गांधी जी का पहला प्रेणा दायक श्रोत गंगाजल को ले गए खरीद्वार से जहां के लोगों ने अपने पुस्तैनी गाउं को भी दे दिया जहां आज दुनिया का नंबर एक और एशिया का सबसे उचा डैम बनकर तैयार हुआ जो आज उत्तर परदेश, दिली, हिमाचल परदेश खुद उत्राखंड को बिजली दे रहा है जो टिहरी के नाम से मशूर है जहां के सैनिकों से लड़ने की हिम्मत चीन की भी नहीं हुई जहां के परवतों के किस्से पूरे हिंदुस्तान में प्रसिद्ध है जहां जीवन दायनी गंगाजी का जन्म हुआ जहां के लोग भिकारी कभी नहीं मिलेंगे चाहे बाहर के लोग यहां आकर भीग क्यों न मांगें क्योंकि यहां के लोग मेहनत करते हैं और लोगों का सम्मान करते हैं जहां नरिंद्र सिंग नेगी प्रितम भर्तवान जैसे महान गायकों का जन्म हुआ जो दुनिया के कई देशों में जाकर गाचुके हैं जहां आज भी लोग ना गंदगी फैलाते हैं ना नफरत जहां सुरिष्टी की पहली शादी में दक्ष प्रजापती की पुत्री का विवाः भगवान शिवशंकर से हुआ जहां आज भी दिलों में प्रेम बसता है जहां के बच्चे अपने माबाप का अनुसरण एवं आदर करते हैं जहां के गाउं में आज भी दादा दादी अपने बच्चों को कहानिया सुनाते हैं जहां आज भी भूके रह रहे अथिती को खिलाने की रवायत है जहां आज भी सबसे जादा पेड़ है जहां के बच्चे कोई सुविधा ना होते हुए भी देश में सबसे ज़ादा तैराक है जहां की धर्ती ने उत्तरप्रदेश को पहला मुख्यमंत्री दिया जहां के राजा ने महाभारत में पांडवों की तरफ से युद्ध लड़ा जहां के लोगों की वीरता देखते हुए अंग्रेजों ने यहां के लोगों के लिए एक अलग रेजिमेंट गड़वाल और कुमाव रेजिमेंट खोल दी उत्राखंड जहां के लोगों को सबसे पहले अंग्रेजों का सबसे बड़ा वीरता चकर विक्टूरिया क्रॉस मिला यही वे तथ्य हैं जिनके कारण उत्राखंड स्वर्ग कहलाया जाता है एसी ही रोचक जानकारियों के लिए लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सबस्क्राइब करना न भूलें